किर्पया हमारे यूटूब कैनल अजीत कैसट को सब्सक्राइब करें और घूंटी का वटन अवश्य दवाएं तो महावीर अंजन सोवन मैं धरूँ आपको ध्यान पवन पुत्र हनुमान को सुकोटि कोटि प्रडा तो काम पिछारी कीजिये और पहले लीजे नाम बगरे प्रभू के नाम के सुवने न कोई काम तो चैगड नायक गड़ पते और चैगड राजगडे से लाज हमारी राखियो मेरे गुरु विने बाबा प्रजे से अदलिय ओबस्तित समस्त स्रुता बंदू मैं संजेश परब पूजनी गुरदेव विने कुमार सास्त्री जी की असी मनुकंपा से वह स्वामि स्री भक्ता नंजी महराज के आसिरवास से ये कहनी जो हम आप लोगों के समक्ष में लेकर के चल रहे हैं रानी मन्जा का वनवास किस तरह से महराज प्रथम की पतनी मन्जा को वनवास दिया आईए देखते हैं एक बार महराज प्रथम जो थे गोडा पर सवार हो करके आरे सो मेरे सिरी भगबात सम्भो को त्यान कियो वलदाई और खेल न चलो सिकार भूप के घोडा लो सजवाई आरे सिरी भगबात सम्भो को त्यान कियो वलदाई कियो वलदाई आव खेल न चलो सिकार भूप के घोडा लो सजवाई एक बार महराज प्रथम जोडा पर सवार हो करके जिस समय जंगल में सिकार खेलने किरी आगे बड़े हैं एले मंत्री को साथ खुसी भगगात चलो हरसाई चलो हरसाई देखो राजा ने दूर से एक भंगन परी दिखाई एक बार महराज प्रथम गोडा पर सवार हो करके जंगल में सिकार खेलने किरी आगे बड़े हैं सामने क्या देखा है एक भंगन जो थी वो महराज प्रथम को देख करके उसने जमीन पर इच्छपड़ा डाल दिया हुआ ऐसा आरे वंगने जहाडू रही है लगाई आरे लगाई आरे लगाई आरे भंगने जहाडू रही है लगाई ओर राजा को जब लखि पाई अपनों मुख़ फेरी लओ जाई छपड़ा जहाडू तई धरन गिराई ये समय महराज प्रथम को जैसे ही भंगने देखा जो जहाडू लगा रही थी छपड़ा जमीर पे डाल दिया और जहाडू लगाने के बदले उस छपड़ा में जहाडू मानने लगी उस महतराणी ने महराज प्रथम का अपमान किया जैसे ही महाराज प्रथम नहीं ये देखा कि इस भंगिन हमें देखते ही छपना में जहाडू के उमाने लगी मंत्री से कहा कि जाओ इस भंगिन से पूछ करके आओ मंत्री जिस समय भंगिन के पास में गया तो महतरानी से कहा है देवी तुमने महराज प्रथम को देखकर कि ये छपड़ा में ज़ारू क्यों मारा तो भंगिन कहने लगी है मंतरी मैं तुम्हें नहीं बताऊंगी ये कुछ राज है और इस राज को मैं राजा को ही बताऊंगी मंतरी ने जाकर कि महराज से कहा तो महराज जैसे भंगिन के पास में आये है भंगिन से कहने लगे है क्या री तुने हमें देख करके छपणा में जारी क्यों महरा सो भंगिन अपने आखों में आशु लेकर के कहने लगी है आरे सोने लेओ राजा चातो रो यारे दानी आरे सोनेले ओरे राजा छातुर आरे धारी आरे नीचा कौमा माहारा जरेहा मारी आरे अरो कर जोड़ी के आरा जा गुजारी राजन राजन तोम तो वड़े यरे पारबीन आरे बिन संता ती कहिए आपो के रहे कोई अन्ना मिले नहीं हमा को महतरानी ने बताया कि आपके कोई संता नहीं है महराज और आप निर्वंसी हो इसलिए आपका जुम्हों देख लेता है उसे न तो अन मिलता है और ना ही पानी मिलता है इसलिए महराज मैंने ऐसा किया महराज ने जब सुना मैं निर्वंसी हूँ इसलिए इस भंगिन ने छपड़ा को जमीन पर डाल करके और उसमें जाडू लगाने मारने लगी और मुझसे मौ फिर मंत्री से कहा एक काम करो मंत्री इसके घर पर आसन पानी भिजबा दो फिर देखता हूँ के इसे भोजन कैसे नहीं मिलता वही किया हुआ ऐसा आरे हो को मैं सुनो है चाबा भूमा कोई आरे मेरे भाईया कोई मंत्री चलो है तता काला जी आरे राशन लेके सब हाप में आरे मंत्री ने औरो तो भंगी ने कोगा हाई जी आरे राशन ले घर कोई गाई मेरे दोदा पारे मन में करो है विचार जी भंगीन के माय के से हुआ ऐसा वो मंत्री जो था राशन पानी लेकर के और महतरानी के घर पे पहुचा दिया महतरानी ने जैसे ही भोजन बनाया लेकन हुआ ऐसा तब तक भंगीन के माय के से उसके भाई आ गए और जो भोजन उस भंगीन ने बनाया था वो भोजन अपने भाईयों को खिला दिया खुद भूकी रह गई मंत्री आया मंत्री ने पूछा क्या हुआ खाना खाया के नहीं खाया तो भंगीन केने लगी है मंत्री अरे खाना खाया के मेरे भाई आ गए मैंने उनको खिला दिया हुआ ऐसा अंत में वो भंगीन जो थी अपने पती को साथ में लेकर की नरवर गड़ को छोड़ करके चल दिये जैसे चले महराज प्रथम ने समझाया लेकिन वो नहीं माने दोनों नरवर गड़ को छोड़ करके चले गए महराज को बड़ी चिंता हुई है अपने मन में मन दुखी भव बलधारी और कहा लीला रची गिर भारी मन दुखी भव मेरी कैसी वो तीच के रानी महतरानी थी क्या करूं कहा को हरे जाओं अब कैसी समय बिताओं क्या अगे रूँ पहले नहीं सोच विचार किया पहले नहीं सोच विचार किया आगे प्या होने बालाए है आगे प्या होने महाराज प्रथम बड़े दुखी हुए और मंत्री से बोले हैं मंत्री अब मैं इस देश में रहना नहीं चाता जब हमारे राज के नीच कौम के लोग भी हमारा अपमान करने लगे अब हमारा यह रहना ओचित नहीं है और आखों में आशु लेकर के महाराज प्रथम अपने मंत्री से बोले हैं मंत्री आरे जोगीरे बनाइद मेरे मंत्री देशाई नरवर में क्या बात है वेटा आरे जोगीरे बनाइद मेरे मंत्री देशाई नरवर में मेरे मंत्री मेटा पडिगवरे निरमंची मेरो नाम आरे ये कुछ है ये करानी वैती रे पहलन में पहराज प्रथम मंत्री से कह रहे हैं मंत्री एक दो रानी नहीं है मेरे आगन में एक को एक रानी आएं लेकिन किसी के भी संता नहीं ही आरे ये कुछ है ये करानी रहती रे पहलन में मेरे पेटा का उस है संतती तो हो न थी दे भेनाएं मेरे पेटा मेरे बने विगडी गए काम आरे एक कुछ है ये करानी मेरे मेहलन में तो उपड़े गओ नेरा भन सी दे दा जैसे ही महराज प्रथम ने मंत्री से कहा है मंत्री अब मैं इस राज में रहना नहीं चाहता अब मुझे जोगी बना दे मंत्री समझाता है महराज क्या कह रहे हैं आप अगर आप जोगी बन गए तो इस राजी का क्या होगा भाई वेनों मंत्री बार बार मना गरता है लेकिन महराज प्रथम नहीं माने और कहते हैं कि हमें तु जोगी बना दे मंत्री ने महराज प्रथम को जोगी बना दिया इदर में महराज जो थे वो जंगल की तरफ चले हैं लेकिन तब तक मंत्री ने जाकर के राणी मंजा को खबर दी जैसे ही राणी मंजा को खबर दी तो राणी दोड़ी दोड़ी अपने पती के पास में पहुच करके कहने लगी महराज ये ना थी ये तुमने क्या किया ये तुमने क्या किया महराज और रो करके कहने लगी है महराज जोगी पाती जवा ते नाय पाती जोगी जोगी पती जवा ते नाय पाती जोगी दिया भरता रवे खेलती माई बाप के कहने लगी आप आज जोगी बन गए महराज पहले तुम जोगी नहीं थे और अगर जोगी बनना था तो सीदिन बन जाते जब मैं कुवारी थी मुझसे साधी नहीं हुई थी उससे पहले तुम जोगी बन जाते आज तुम जोगी बने हो महराज आरे जोगी पति जब ते नाय पति जोगी पिया वरतार में खेला ती माई बाप के जैसी महरानी मन्जा न ये कहा तो महराज प्रथम बोले हैं रानी आरे जनमो तेने नाय कोई अब तकी जनमो हेरानी आरे जनमो तेने नाय कोई अब तकी मन्जा जनमो सो मन्जा मेरी नारे नी कोई बेटा आरे नरवर भी जमे आरे जोगी पती जब तेनाय पती जोगी पिया भरतार रे खेला ती माई बाब के आरे दुला हाज सुनी योद्या नो लगाई जोगी पने के मलमो हमारे ने का जोगी निला यो रे बाब कहने लगी है रानी मन्जा माराज पहले तुम जोगी नहीं थे अब तुम आकर के जोगी बन गए और अगर जोगी ही बन गए तो मुझे भी अपने साथ में जोगिन बना करके ले चलो माराज प्रत्म समझाते हैं रानी आप घर को लोट जाओ मैं इस राज में अब रहना नहीं चाता माराज प्रत्म से रानी मंझा बारवार जित करती है तो प्रत्म कहने लगे हैं रानी अगर तुम हमारे साथ में जाना चाती हो तो एक काम करो क्या बोले महलों से मेरे लिए पानी ले आओ मंझा पानी लेने चली है तब तक हुआ ऐसा आरे आजो भूप बनी को रम गओ है धीरे धीरे आए भूप बनी को भज गओ है धीरे धीरे आरे वानी मंझा महल बठाई और पानी भरन जब रानी धाई खनरब मोह समी हाई तजगओ है धीरे धीरे आप भूप बनी को भज गओ है धीरे धीरे महरानी जब तक पानी नेने के डे गई तब तक महराज तरथम जो थे महलों से जंगल की तरब भाग गए जैसे ही रानी मंझा जल लेकर के आई क्या देखा है महराज प्रथम वहां नहीं रहे महराज प्रथम जंगल में चले गए रानी मंझा पचार खाके जमीर पे गिर गई और सोचने लेगी महराज आपने अच्छा नहीं किया अरी साजन चले गए साजन चले गए जोले भरन गई में पानी साजन चले गए जोले भरन गई में पानी अरी तजिताई प्रीति सभी क्यों हमसे ये तजिताई प्रीति सभी क्यों हमसे बोले जून गई पिया पोसे हमको छोड़ी गए बस अब हमको छोड़ी गए जोले भरन गई में पानी साजन चले गए जोले भरन गई में पानी और रानी मंझा सोच रही है महराज आरे बिना पती के कैसे रहोंगी बिना पती के कैसे रहोंगी आरे तुम बिना नाई पिया में जियोंगी के मुखमों से मोड़ी गए आरे मुखमों से मोड़ी गए जोले भरन गई में पानी अरे साजन चले गए जोले भरन गई में पानी महराणी मंझा रोती रह गई और महराज प्रथम महलों को छोड करके जंगल में भाग गए रानी रोती रही सोचा मेरे पती बारह भरस की कह गए है तब तक इंतजार करूँगी और इधर महराज प्रथम जो थे घुँमते घुमते घुंते जंगल में एक आसरम पर पहुँच गए हुआ ऐसा आरे गुमत गुमत भूप बनी में एक आश्रम पे आयो और बैठे हरिके भजन में एक संतकों लखिपायो जिसमें महराज प्रथम जंगल में एक आश्रम पर पहुँचे हैं उस आश्रम पर एक महत्मादी भगवान के भजन में बैठे हुए थे महराज जोड दो हाथ कही उच्चार और लीजे सरण आपनी बाबा आए द्वार तुम्हार अब तो हाथ जोड़िके कही बाबा जी खर्द सुधार अब तो हाथ जोड़िके कही बाबा जी खर्द सुधार जोड़िके कही बाबा जी भीजे खर्द सुधार महराज जिस समय बावाजी के पास में पहुँचे तो बावाजी ने कहा है बत्स आप कौन है आपका नाम क्या है और कहा के रहने बाले हो तो महराज प्रथम ने बताया कि मैं नर्वर गड़ का रहने बाला राजा प्रथम हूँ मेरे घर में कोई संतान पैदा नहीं हुई कुछ करपा कीजिए महराज संतान पैदा नहोने के कारण में जोगी बन गया जैसे ही महराज की बात सुनी तो वो संत कहने लगे हैं राजन तुम्हारे पूर्व जनमों के कुछ पाप हैं जिन पापों के कारण तुम्हारे कोई संतान नहीं होगी महराज प्रथम कहने लगे ऐसे कौन से पाप हैं जिन पापों के कारण हमारे कोई संतान नहीं होगी तो वो संत बताने लगे हैं सुनो आरे पूर्व जनम के पाप लगे तो राजा बलकादी आरे पूर्व जनम के पाप लगे तो राजा बलकादी औरो ताके कारण तेरे महल में भयो नई आतारी आरे भूर्व तुने को तुका किये भादी आरे एक जनम तुने राजा है गई आएक बलकादी आरे श्राप गौप माता ने दो भादी हे राजान एक जनम में तुने एक गाई का बद किया और जब गाई का बद किया तो उस गाई ने तुझे श्राप दिया आरे श्राप गौप माता ने दो भादी आरे यो पिरथम महराज तेरे ना होई तो ईय तारी आरे यो पिरथम आरे भूप तुने हिरना एक मालो आरे भूप तुने हिरना एक मालो आरे साथी हिरने नके पीच यकेलो सो तुने हने डारो राजा साथी हिरना एक मालो आरे भूप तुने हिरना एक मालो कहुरे बानी साथ हिरनियों के बीच में अकेला हिरन था तुने उसे मार दिया राजन आरे भूप तुने सत्ति कहुरे बानी आरे यो संतति हो नकी नाए बने मति साजा अज्यानी आरे संतति हो नकी नाए बने मति साजा अज्यानी महराज प्रथम से वो संत कहने लगे हैं तुने पूर्व जनम में बहुत से पाप किये हैं और उन पापों के कारड ही तेरे कोई संता नहीं है हे महराज बिना मतलम में अज्यान मत बनो जैसे ही महराज प्रथम ने उन संत की बात सुनी तो महराज प्रथम उन महत्म के चड़ों में गिर गए और रोकर के कहने लगे महराज अगर हमारे घर में कोई संतान नहीं होगी तो मैं तुम्हारी इस कुटिया में ही अपने प्राण त्याग दूँगा तो बाबा ने समझाया और कहा है बेटा रोव नहीं अरे रोबैमा तिरे मेरे राजा मेरी कुटिया में आरे रोबैमा तिरे मेरे राजा मेरी कुटिया में मेरे राजा तेरो कोई न गोई करोंगा आरे युपाई तुमने जो कहा है कि तुम्हारी कुटिया में प्राण त्याग दूँगा वो संत संत नहीं जिसकी कुटिया में आकर के भी इंसान दुखी हो करके चला जाए मैं तुझे दुखी हो करके नहीं जाने दूगा आरे बार बार बाबा देखो वाजै सान मजावे आरे अच्छी नीदी बाते तो यम रहे अरे बनाए आरे तमसादूने वाई कुटिया में आरे तमसादूने वाई कुटिया में आरो उम्माता जोती सेलोरे ध्यानमरे लगाए ललान सूप बाबा जी महराज ब्रथम को समझा रहे हैं और माता जोती से निवेदन करते हैं मा आरे बारा बारा भी नती हैं भाई आये तो से आरे मेरी तो इच्छा फूरण करी ओरी आये मेरे पैया मेरी करोज सहाई आरे आज मुसीबत मेरे सिरफ हैं मेरी माईया मेरी करोज सहाई आरे आज मुसीबत मेरे सिरफ हैं कऊ राजा पिरथम नाही माईया बावा जी ने माता जोती से ध्यान किया और निवेदन करते हैं मावा जी माता जोती से के मा अगर राजा प्रथम मेरी कुटिया में मर गया तो लोग हमारे बारे में बुरा भला कहने लगें और कहा ये चावल अपनी प्रियरानी को खिला देना जैसे महराज को ये चावल दिया तो महराज के मन में लोग पैदा हो गया सोचने लगे मेरी सो रानिया और हैं उनके लिए भी आप चावल दे दिजिए महराज त्रथम को बाबा जी ने सो रानियों के लिए भी चावल दे दिए आज महराज को बारे बरसी बीट गई और महराज अपने राज के लिए चले हैं हुआ ऐसा आरे पार बरसके पादि मूप जब अपने राज को धायों ए पार बरसके पादि मूप जब अपने राज को धायों और उच्चावल लेके हाथ में बहुत तो हरा खायो महराज भूपको ज्छाई खुशी अपार और जाई खबाऊं चावल को प्यारी मेरी बंगानार भाया मन में बड़े विचार वूपनर वरको धायोय भाया मन में बड़े विचार वूपनर वरको धायोय भाया मन में बड़े विचार वूपनर वरको धायोय महराज प्रथम जिस समय हाथ में चावल लेकर के बड़े मगन हुए हैं खुस हैं धीरे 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 चलते चलते और अपनी महलों में आया है जहां रानी मन्जा बैठी हैं अन्य रानिया भी बैठी हैं बहाँ पहुँच गए हैं और जैसे ही महराज रानियों को बैठी हुए देखा महराज प्रथम जब पास में पहुची तो जैसे ही रानियों ने अपने पती को आते हुए देखा बड़ा सम्मान किया आरे आपत देखे पिया मगन भोहिया खुसी भाईवारी ओ गयात बल्म कोले गई के घर में वो घर बारी ए आपत देखे पिया मगन भोहिया खुसी भाईवारी खुसी भाईवारी पिया हात बल्म कोले गई के घर में वो घर बारी आय सुन्दर आजनड़ारी लईत बेठारी कंत हित गाहारी ठाले लो हुरे व्यारी अगारी खागी ये आबत देखो जब संया तुम पजरंग बलिगात हो ठबाई और लाईत जनिया मोर पंखकी धोरे पतिय पने में ब्यारी और हात जोड़ी महरानी वोले हिसा कुलिखे नाचिको मार और बारे बरसा के बाद में आये चहरा खुब रहो हर साई जैसे ही रानियों ने अपने पति को आते हुई दिखा बड़ा सम्मान किया उच्च आसन पर बिठा दिया उसी समय महराज प्रत्थम ने सबसे पहले रानी मंझा को बलाया और रानी मंझा से एक बात कही रानी ये चावल एक महत्मा की द्वारा हमें मिला है इस चावल को तुम खा लीजिए जिसके खाने से तुम्हारे गर्ब धरड हो जाएगा और तुम्हारे गर्ब से एक बालक जनम लेगा उसी समय तो चावल खायो नारे ने करे पति चरण को ध्याने हर ऐसी किरपा करी सुभयो गर्ब आधाने जैसे ही मन्जा ने पति का दिया हुए चावल खा लिया मन्जा गर्ब बती हो गई अन्यरानियों ने विचार किया अगर मन्जा के गर्ब से बालक पैदा हो गया तो हमारा तुमारा ठेकाना नहीं रहेगा उन्होंने सुभयो ओ विचार बनाया और महराज प्रथम से कहा है कि महराज हमें भी चावल दीजिए तो महराज प्रत्थम ने अन्ये सोरानियों को भी चावल दिया समने चावल खाए लेकिन उन्होंने विचार किया कि रानी मन्जा के गर्व से जो बालक बैदा होगा बोही इस राज का उत्रा धिकारी बनेगा लेकिन महाराज तर्थम की जो पत्नी सुर्जा थी उस सुर्जा ने विचार किया कि पंडित द्वारा चाल चल करके और रानी मन्जा को मरबा दिया जाए आरे पबन पुरी से सुर्जा ने के पंडित लए भूलवाई ए पबन पुरी से सुर्जा ने है पंडित लए भूलवाई और पास बिठायों पंडित को ऐसे जिरा सुनाई महाराज के सुर्जा कहाना लगी सावो जाए ओ पंडित जी बात सुनो तुम्हे रहे है साचु वता मेरे पंडित जी मेरे पंडित जी एक काम तुम्हे नेक करिवें सुनो हमारी बात मेरे पंडित जी सुर्जा कहने लगी है पंडित जी तुम्हे काम करना है बोली क्या काम करना है बताया मंझा गरबती है और इसके बालक पहिना हो गया तो हमारी इज्यत नहीं रहेगी हम कहीं के नहीं रहेंगे इसलिए पंडित जी तुम्हे काम करो अरे पंडित सुनिले उमात हमारी पंडित सुनिले उमात हमारी और मरवाई देव मंझा प्यारी अरे तब या भठी कटि जाई सारी और तुमकू दोलत देवे भारी सुर्जा ने कहा महराज तुम रानी मंझा को मरवादीजिये और अकर तुम रानी मंझा को मरवाद होगे तो मैं तुम्हें इतनी दौलत दूगी कि कभी किसी के दौर पर तुम्हें मागने की इच्छा नहीं होगी पंडित जी कहने लगे हिरानी मैं महराज को क्या बताऊंगा क्या भाहना करूंगा तो सुर्जा बोली तुम अपनी पत्रा देखकर के कह देना कि मन्या की गर्व से सनीचर पैदा होगा और जो सनीचर तुम्हारा नास कर देगा इतनी बात सुनकर के पंडित जी चले राजा की पास महराज ने कहा आईए पंडित जी उच आसन पर बिठा लिया पंडित जी कहने लगे महराज नर्वर गड़ पर बहुत बड़ी मुसीवत आई है क्या हाँ राजा बोला कैसी मुसीवत आई है तो पंडित जी बोले सुनो आरे नर्वर गड़ खेयू पर राजा रही है मुसीवत आई रे पेटा आरे नर्वर गड़ खेयू पर राजा रही है मुसीवत आई रे और त्यारी रानी है मन्जा गरव से पत्रा रही बता ही रे और होई सनी चरव पेदा गरव से महराज ये पत्रा कह रही है तुम्हारी रानी मन्जा जो है वो करव से है लेकिन महराज महराज तुम्हारी रानी मन्जा के गरव से सनी चरव पेदा होगा जो तुम्हारा नास कर देगा और तुम्हारी गए यति राजा त्यारों है नामडूम यही जाही रे मेरे राजा तुमसे कही दैरे मन की हमने बार पंड़ जी ने राजा को बहका दिया और महराज प्रथम का चहरा जो था वो सुस्त हो गया अम महराज महलों में गए हैं राणी मन्जा ने अपने पती को आते हुए देखा बड़ा संबान किया बहुत संबान किया उच आसन पर बिठा लिया लेकिन सुस्त चहरा को निहार करके राणी ने प्रस्ण कर दिया महराज क्या कारण है जब कभी आती थे तो बात बात पर हसने का सुभाव था तुमारा लेकिन आज तुमारा फूलों जैसा चहरा मुर्जाया क्यों है और राणी महराज प्रथम से प्रस्ण करती है कि किसी कारण से प्रियतम प्यार और गईतन की बदले रुहानी है बदले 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 कर दो कर दो कर दो रानी महराज प्रथम से प्रस्न करती है किस कारण से त्रीतमों प्यार है गईतन की मद निरुहानी है क्या चिन्ता मन में लगी वै चहरा को धर की गयो पानी है क्या चिन्ता में लगी वैजए जानी छिरेग ठानी है क्या चिन्ता में लगी वैजए क्या में लगी वैजँ कर दो कर दो क्या बात है आप क्यू सुस्तो हो महराज क्या भूका संत गया दर से क्या भूका संत गया दर से या दुख में कोई संगीन हुआ या कोई भूल बनी हमशे जिससे चहरा गमगीन हुआ जिससे या भूल बनी हुआ जिससे या महराणी मंज्ञा ने अपने पती महराज प्रथम को आते हुई देखा बना संबान किया लेकिना भूल बनी हुआ दर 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 किया दर क्या दर कोई संगीन। सुस्त चेहरा को नहर करके रानी ने प्रिस्ट कर दिया महराज क्या कारड है जब कभी आते थे तो बात बात पर हसने का सुभाव था तुम्हारा लेकिन आज आज तुम्हारा चेहरा सुस्त क्यों है महराज प्रतम कहने लगे है रानी हुई हमारे सामने आखे निकाल करके बात न कर तो कुल की कलक की नहीं है रानी मन्जा की बात महराज प्रत्म ने नहीं सुनी और महराज ने कालू महतर को बुलबा लिया और आदेश दिया कि जाओ रानी मन्जा को जंगल में ले जाकर के मार दो और इसके नेन और कलेजा निकाल करके मेरे पास लाओ महतर ने मना किया समझाया महराज ऐसा कैसे कर सकते हैं और रोकर के वो महतर महराज प्रथम को समझा रहा है महराज मैं रानी मंजह को नहीं मार सकता आरे सुनी ले उरे लादा मेरे सत्ती मेरी वानी आरे सुनी ले उरे राजा मेरे सत्ती मेरी वानी आरे काए कुंतमों से जिया करवाई रहे तैहा पापू आरे के सिर्मानू रादा जानी मंजह को आरे के सिर्मानू रादा जानी मंजह को आरे मेरी तो धरा मागी लगया ये आरे मात आरे कहा ता बिगालो रादा जानी मंजह को आरे कहा ता बिगालो रादा जानी मंजह को सो राजा मेरे काए को रहे रे मारवाए आरे राजा सुनियो हमारी बात नए में मारू राणी मंजह को मेरी लगया रे धर्म की राजा महतर कहने लगा है महराज में राणी मंजह को नहीं मार सकता क्योंकि राणी मेरे लिए धर्म की मा है वाई वे लो महराज प्रथम कहने लगे हैं महतर हमारा आदेत है और अगर तुने राणी मंजह को नहीं मारा तो मैं तुझे फासी लगवा दूगा मजबूर होकर के महतर जो था वो चला गया राणी मंजह के पास में पहुँच गया राणी मंजह ने जैसे ही महतर को आते हुए देखा तो मंजह कहने लगी है आए कैसे आना हुआ महतर कहने लगा राणी कुछ मत पूछो महराज ने तुम्हें मारने के लिए हमें भेजा है रानी मंजह ने जैसे इतनी वाद सुनी तो कहने लगी है बेटा इसमें तेरा क्या कसूर है कसूर तो मेरा है कसूर तो मेरा है जो मेरी किस्मत में लिखा है वो होना है लेकिन तू अपने फर्च को निभा मेरे लाल आज वो महतर रानी मन्जा को ले करके चला है आरे मन्जा को ले महतर चलो कोई पहुचो है जंगला पी सोनो मेरे भाई आवे आरे मन्जा को ले महतर चलो कोई पहुचो जंगला पी सोनो मेरे तादारे आरे मारन कोई उत्तत हुआ तोई आये भी सुडू भगबा कई ही सुने बेटावे जैसे ही महतर रानी मन्जा को ले करके जंगल में पहुचा है भाईयो और जैसे ही मन्जा को मारने के लिए उत्तत हुआ तब तक भगबान पे शुडू प्रकट हो गए और कैने लगे हैं रुख जाईए मेरे लाल आरे क्यो मारत चा पच्छा को कोई दियो रे साभू समझाई तो नो मेरे लाला ले आरे क्यो मारत चा पच्छा को कोई दियो साभू समझाई तो नो मेरे लाला ले भगवान ने महतर को रोक दिया और माया रुपी म्रग को मार करके महतर उसके कलेजा और नैन निकाल करके नर्भरगड में चला गया राजा को दिखाया राजा ने कहते उन्हें मंझा को मार दिया बुले हाँ इसके पेट मेंसे क्या निकला था तो महतर बोला है महराज जब उसका पेट भाड़ा तो उसमें से तुम्हारे जैसा एक बालक निकला जैसे इतनी बात सुनी तो महराज प्रथम ने बड़ा ही सोक प्रकट किया बहुत ही दुखूगा महराज प्रथम को सोचने लगे मैंने राणी मंझा को व्यर्थ में मार दिया दूसरे के कहने पर भाड़ाज प्रथम को बड़ी चिंता हुई आरे कोरव यादवजी ममारे हमारे मेरे भाईया ढोला कमधुरी ने तई है आरे वजाई आरे कुसु पेतरा मेरे क्यारे वखिया ने मेरे भाईया चि मता दिन औरे आजू खटकाई आरे याद सूया तब सीसी हमारों मेरे टालना मेरा होरे लहराई आरे संचय आदव ना महारों आरे गाओ ढ़का पुदा के धेरे वजवार आरे यती सुभगत जी मेरे भाईया पोई सभा के सोभा ने तईरे वढ़ाई मेरे भाईया ध्यान विसरे नाई डाई आरे जो कछु कलती बनी होई मोत है कोई मा भुकरा मेरे भाईया